बॉल्यूड की सूपर हिट फिल्म में और उनके सीन्स और गानों के लिए सब्सक्राइब करें अल्ट्रा बॉल्यूड और बेल आइकन पर प्रेस करें बड़ी फापा बड़ी फापा कितना जोगे जो आप आगे कित ब्रेस करें तुम कहां गहीं हैं मुझे पता इन ही कि आप आजाने वाले ना fren ना नète अधर की उनके अचने शार्ट अवाट का बस्टा-ड़ करें ड़्यां गाए 10 काश के तुमने हमें आवाज दी होती तो हम मौत की नीम से उड़कर चले आते दुनिया जानती है कि जब राजेश और दोस्ती निबाता है तो अफसाने लिखे जाते हैं और जब दुश्मने करता है तो तारीख बन जाती है देखो एक छोटी सी भेट लाया हूँ तुम्हारे लिए जो शायद तुम्हे कुछ याद दिरा सके इमली का बूटा बेरी का बेड़ बस अफैसला तुमारे हाद में राजेश्वर या तो इस तस्वीर को उठाकर चूम लो या हम अपना फैसला एक शर्ट पर सुनाएंगे मंधारी अगर तुम हमारा फैसला बी सिंह तक सही सही पहुंचा दोगे तो तुम्हारी शर्ट मेरा बादा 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 बाद और हमारे बीच एक ही सौदा हो सकता है मौत का कौन से कुछ के गए थे तो मुदर को कौन तेरे मश्वरत दिया रहा उदर जान का कर देख करूए सापड की तेरे को हूँ अचान की आह Ray dramatic अप्री उमीद लेकर गया था मंदारिय में आहीं के वाया इन 4 साल में पूंपoqu का म थाधा नचान की घददा हुआ हुआ होगा 14 साल 14 साल मुले और 10 or 14 साल भी अगे जक्टर जान तो मुझा जन फाधा होए बंच कोई ज़ानवर का जान न रहे न हो तो तो तू चला तलवार निकल अगर तेरे इत्ती गर्मी है ना तो गार के बाहर निकल मजान में आ सामने खड़ा मिलेगा तेरे दादा बीर तेरे जिग्रा होए तो तू चला तलवार अगर एक उंग्ली उठादे ना मंधारी एक उंग्ली उठादे दादादाबीर तो सनातनपुर का एक एक जर्रा भरूत पाली नगर के उपर अरे रीच से हीट बज़ जाएजी सभाज होके रह जाएगा दादा बीर चोड़ दादा बीर दादा बीर ना कजादी मेरी तरने वहां जाके अब दिखेला ना तू अई जमीन पे पैर तो टिकना ही नहीं उसका हो तो बस असमाल पे कुम तभी रेला अकाश के अंदर सर एंचिन में कुछ खराबी है तो पाली नगर वापस ले लो नहीं सर यहीं सनातनपूर में उतनना पड़ेगा वो क्यों? वाली नगर तक जाने में एक्सीडंट हो सकता है सर ठीक है यहीं उत्रो लेकिन यहां भी दुश्मन है सर तो भाई एक्सीडंट में मनने से तो अच्छा है दुश्मन का सामना ही कर ले लेकिन वो बहुत खतरनाक लोग है तुम यहीं उत्रो ओके सर प्याट प्याट याट फ्याट प्याट हम कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है पर रहकर भी आसमान में उड़ता है भी सिंग्ग हुआ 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 है बढ़ा जी खड़ा तू और जी कलम मैं अग्यार बीच में पिस्तोल तो अचला गोली अछिए मुझपर दिकाल ले तो अप्रो दिल की हर्मान नहीं तेरे सामने खड़ा हूं हम खराद नहीं लेते भी सिंग हम तुम्हें मारेंगे और जरूर मारेंगे लेकिन वो बंदूग भी हमारी होगी गोली भी हमारी होगी और वक्त भी हमारा होगा बंदूग तेरी गोली भी तेरी दिन तारीख भी तेरा सुबह बोले सुबह शाम का शाम अवाज दे तू बीर सिंग तेरे को सामने खड़ा मिलेगा तुम्हे तो वक्त लाएगा बीर सिं तो हमें सिर्फ ये देखना है कि ठाकुर राजेश्वर के सीने पर पहली गूली कौन चलाता है साथ ये जैर के आतों तेरी मौत ना औरने की रजेश्वर है जहां पर तु खड़ा है न रेश्वर है इस धर्ती पर अनाज बोया जाता है प्रसलें काटी जाती है नहत्य आदमियों का खून भागे इस धर्ती को नापाख हमने नहीं उन देना अच्छा हुआ करणल सहाब आप आ गए बीर सिंग से कहिए के शेर को सांप और बिच्चु काटा नहीं करते दूर ही दूर से रिंगते हुए निकल जाते हैं और फिर सौधा जिन्दगी बचाने का नहीं जिन्दगी तबाह करने का हुआ था और ये तबाही हो करी रहेगी कर दो नहीं करना का हुआ कुनाल, वक्त बीता जा रहा है, तुम्हें अपने घर वालों से बात कर लेनी चाहिए देखो, अमला, दादा जी ने घर के चारो तरफ पहरे और बढ़ा दिये तो? थोड़ा वक्त और दो तोहीं असा नहों कि मैं मर वासू, पापा ने मेरा हविली से बाहर आना जाना बंद कर दिया है अब मैं शाय तुम से नहीं मिल पाऊंगी बारूत भट कर धरती को चीज सकती है रादा, लेकिन तलाब में खिलने वाला फूल तो खिलता ही है टायलोग अच्छा बोल लेते हैं आप अच्छा कर लेता हूँ रेली लेकिन अब हम कैसे मिलेंगे वासू इसका तरीका ढूलाया हूं मैं तरीका यह तीन रंके गुबार है ना अगर तुमने लाल रंका गुबारा उडाया तो मैं समझाओंगा ठहरो, खत्रा है अच्छा और अगर मैंने ये पी रंका गुबारा उडाया तो मतलब याद आरियो हैं हरी रंका गुबारा उडाया तो मतलब आ और फॉरन एक पंची मन कर आजाओंगा तुम्हारी हवेली में वाख मेरे प्रेम के पंची, पच्छास बंदू के तैनाथ है हमारी हवेली के आदस-पास बुला कर तो देखिए, बंदू के चलती है या आशिक का जादू चालेंज? अगर इस ओदे में मैं जीत गया, तो फिर क्या दोगी? ना बाबा, मुझे इसा कोई चालेंज नहीं करना, जिसमें तुम्हारे जान का खत्रा हो मैं राजेश्वर से मिलने उसके घर गया था, तो पता चला कि सब लोग राजा महिंदर के साथ समस्तिपूर गयें शिकार खेने हाँ, शिकार का शौक तो उसे बचपन से है मांधारी, तुम तो उनके बचपन के दोस्त हो, उनको कोई रोश्णी दिखाओ ना यार करनल साब, जो घर बरसों से अंधेरों में बन रहा हो, उन्हें बाहर की रोश्णी किस काम की, उसका अंधेरा तो उस घर का कोई दीपक ही दूर कर सकता है ऐसा दीपक उस घर में कोई नहीं जिस दिन होगा न, शिव कसम मंधारी उस दिन एक टांग पर नाचेगा, करनल साब, एक टांग पर व्यूरिफल, आहा, व्यूरिफल लेक्या के तुम ने? क्या? गुबारा था, तुम मेने छोड़ किया लेकिन वह मेरा गुबारा था जो बार तुम्हें मालूम है न, तुम्हें कमरे से धान निकलने के इजाज़त नहीं है अंदर जो बार यह तो बड़े पापा है और यह मेरे दादू है अल्ला के नाम से इश्वर के धाम से ये तो ये तो ये तो होना ही था तुम दोनों की महबत पर मंधारी के दस जनम कुरवान मेरे बच्चों वाह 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 हम समझें नहीं मंधारी काका यही तो तुम्हें मालूम नहीं बेटा तुम दोनों जिनकी उलाद हो वो आज एक दूसरे के सबसे बड़े जानी दुश्मन है और जो एक जमाने में सबसे गहरे दोस्त है जी सुनोगे इनकी कहानी है तो सुनो समझ गया ना सारी कहानी ए दुश्मनी जान लेवा है बचड़े और तू सनातनपुर की लड़की से छुप-छुप के मिलने जावे ए बात कहीं जीजा जी को पता लग गई तो वो कौन सी बात चुनिया बाबू कुछ बात नहीं जीजा जी मैं समझा रहा था मैं इसे बोल रहा था कि सनातनपुर के मजदूर के साथ भी दोस्ती करने का मतलब है बिच्छू से दोस्ती करना बिच्छू से भी हम दोस्ती कर सकते हैं, उसका जहर भी पी सकते हैं, लेकिन सनातिन्पुरू का पानी भी हम बरदास्त नहीं कर सकते मेरे बेटे यह है कहानी उन दोस्तों की, जो आज दुश्मन बन चुके हैं अगर तुम दोनों की महबबत पवित्र गंगा है तो ये दोनों उस गंगा के दो किनारे हैं जो कभी नहीं मिल सकते हैं कभी नहीं अगर ये किनारे हमारी महबबत की गंगा को डोपने की कोशिश करेंगे मंधारी काका तो फिर ये गंगा भी बार बनका इन किनार को तो देगी और फिर एक सेराब आईगा नहीं मंदरी काका मेरी बड़े बापा बहुत अच्छे है वो मेरी खुशे के लिए आप भी सब गम्मुल आ सकते है हम उन दोनों को फिर से दोस्त बना देंगे है ना हाओ मंदरी काका सुन लिया प्रभू सुना तुमने अब परिक्षा तेरी है दोस्त मेरी नहीं मुझे तो बस ये देखना है कि तु इनकी महबबत को प्रेम की गंगा बनाता है या खून की नदे हमारे बच्चे ने जनम ले लिया है कुनार बाबा बच्चे को लेके दादा बीर के पास गये है तुम जल दिया तुम्हारे इंतिसार में अम्ला ये नहीं हो सब्दा ये लोग ये लोग मुझे मार देंगे क्या हुआ बेटा खुलाराम राधा है तो कहना कि मैं मैं शहर चला गया तो तीन दिन में लोटूँगा या फिर फोन करूँगा ठीक है ये बच्चा राजेश्वर के पोते कुनार का है बाबा उसने अम्ला को प्रेम जाल में फटा कर अपनी वासना का शिकार बनाया यानि हमारी इज़त को मिठी में मिलाया इसका जवाब हमें देना होगा बाबा देना होगा सबसे पहले आम्ला बेटी को हमारे पास लिक्या होगा बच्चे को जर्म देते ही वो कुनार को ढूलने पाली नगर गई है दादा भी कुनार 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 मोलल जी मुझे कुनार से मिलना है कुनार से मिलना है जी बहुत जरूरी काम है उनसे तेरी कहनी में समझ गया पच्चडी तु कबरा नहीं ममा मैं कुनार का ममा आजा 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 जालो कुनार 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 झाल, झाल, झाल!